नमस्कार दोस्तों, साथियों, मैं हूँ Dr Anna Ram. आज का अपना विषय है संविधान दिवस, जो कि प्रतिवर्ष 26 नवंबर को मनाया जाता है। 26 नवंबर उन्नीस को अपने जो संविधान निर्माता थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और बहुत सारे जो लोग थे, उन्होंने इसको बना लिया था और इसको बनाने में दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे। उसके बाद ये 26 नवंबर उन्नीस को बन करके तैयार हो गया था। हालाँकि इसको लागू नहीं किया गया था। इसको लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को, जिसको हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। तो ऐसा क्यों हुआ कि अपना संविधान तो पहले ही बन के तैयार हो गया, लेकिन लागू हमने 26 नवंबर से न करके 26 जनवरी 1950 को किया। इसका एक कारण ये था कि 26 जनवरी हमारे इतिहास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिनांक और दिन है और उसको याद कर रखने के लिए ही हमने 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू किया और इसको गणतंत्र दिवस के रूप में कहा कि अब भारतीय लोगों के पास अपना खुद का एक संविधान है और वो खुद अपना शासन चला सकते हैं, खुद की अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम या लोकतंत्र को चला सकते हैं। उसको याद रखने के लिए 26 जनवरी 1950 को ये किया गया। इसका कारण ये है कि 26 जनवरी 1930 को पहली बार जो भारत के जो स्वतंत्रता सेनानी थे, उन्होंने इस दिन को इंडिपेंडेंस डे के रूप में मनाया था। जब ब्रिटिशरों के खिलाफ अपनी लड़ाई चल रही थी तो उसके साथ साथ अपनी ये भी मांग थी कि हमारा खुद का एक राज्य हो, डोमिनियन स्टेट हो, जहाँ पर हम ब्रिटिश अपना राज करें, लेकिन उसके अंदर हमारी खुद की व्यवस्था हो। तो उस, उसकी मांग को ब्रिटिशरों ने खारिज कर दिया। तो उसके विरोध में हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी थे, उन्होंने 26 जनवरी 1930 को इस दिन के रूप में मनाया और अपना 26 जनवरी बहुत ही एक ऐतिहासिक दिन है, उसको यादगार रखने के लिए हमने 26 जनवरी 1950 को पहला गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया और उसी दिन हमने अपना एक संविधान लागू किया और इसके बाद में हम एक लोकतंत्र के रूप में हो गए। गणतंत्र का मतलब होता है कि लोगों का शासन, जो अपने ही लोग अपने ही लोगों पर शासन करें, उसको लोकतंत्र का नाम दिया गया और इसी को हम रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं। अपने भारतीय संविधान की बहुत सारी विशेषताएँ हैं। उन विशेषताओं के साथ ही हम बहुत सारे विभिन्न तरह से अलग अलग है, जैसे भाषाओं की दृष्टि से, सांस्कृतिक, भौगोलिक, रंग, कलर, और हम अलग अलग क्षेत्र में रहते हैं। कोई नॉर्थ ईस्ट में है, कोई साउथ में है, कोई उत्तर में है, कोई उत्तर पश्चिम में है। हमारी सबकी खान पान, रहन सहन अलग अलग है। उसके बाद भी हम सब भारतीय कहलाते हैं। इसके पीछे एक सबसे बड़ा कारण है कि हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी थे, उन्होंने सबके साथ एक मिलकर युद्ध लड़ा और हमारा जो एक यूनिटी थी, अब एक कंसेप्ट आता है कि एक विभिन्नता में एकता, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, तो उसको जो बरकरार रखने के लिए हमारे जो स्वतंत्रता सेनानियों ने जो लड़ाई लड़ी और उसके बाद में जो हमारे संविधान निर्माता थे, उन्होंने संविधान का निर्माण किया और उसके आधार पर आज हम सब लोग भारतीय कहलाते हैं। हम भारतीय पहले हैं और उसके बाद में दूसरे तरह के लोग हम कहलाते हैं।
अपने संविधान की बहुत सारी विशेषताएँ हैं और बहुत सारी यूनिकनेस है। अपना जो संविधान है वो दुनिया का सबसे बड़ा संविधान है। इसमें सबसे बड़ा संविधान के साथ साथ ही लिखित संविधान है, जिसमें सब कुछ लिखा हुआ है कि कब क्या करना है और इसमें सबका हक है। इसमें पहले तो राज्य क्या होता है, अपना जो संविधान है वो एक यूनियन ऑफ़ स्टेट है, न कि फेडरेशन ऑफ़ स्टेट। मतलब कि स्टेट और उसके बाद में आता है नागरिकों का हक क्या है और नागरिकता कानून क्या है, उसके बाद में आता है फंडामेंटल राइट, जिसको मूलभूत अपना जो अधिकार है वो है। उसके बाद में जो नागरिक होते हैं उनके पास ड्यूटी क्या क्या होती है। उसके बाद में ये आता है कि केंद्र सरकार कैसे चलाएँगे, प्रेसिडेंट कौन होगा, प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, स्टेट कैसे चलाएँगे, सीएम कौन होगा, गवर्नर कौन होता है। उसके बाद में हाई कोर्ट का काम क्या है, सुप्रीम कोर्ट का काम क्या है, निचली अदालतों का काम क्या है, इलेक्शन कमीशन क्या होता है, ये सब अपने कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। उसके आधार पर आज जब भी कुछ भी होता है तो नागरिक जो सरकारें होती है उनके विरुद्ध लड़ाई करते हैं कि हमारा हक है, किसानों ने प्रोटेस्ट किया तो सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि उन किसानों का हक है। तो ये एक बहुत ही एक मूलभूत तरीका है जीवन जीने का। अपना जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कोई ऐसे ही डॉक्यूमेंट नहीं है, वो एक जीने का आधार है। That is law of land to govern all the Indian. वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट, उसकी वजह से ही आजकल जब भी कुछ अन्याय होता है तो वो सब सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जाते हैं, क्योंकि उनको विश्वास है। और संविधान का जो गार्जियन है, जो प्रोटेक्टर है, वो सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट के पास बहुत सारी पावर है, उसकी वजह से वो किसी भी सरकार को कह सकती है कि आपने गलत किया है। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। और नागरिकों के लिए बहुत ही फंडामेंटल राइट दिए गए हैं शुरुआत से लेकर, जैसे कि छुआछूत, अनटचेबिलिटी का भेदभाव था, या अपनी जो सांप्रदायिकता है उसको मिटाने के लिए सेकुलरिज्म है, वो आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक है। और सबके हक है, माइनॉरिटीज के लिए हक है, जीवन जीने का अधिकार है, सबको अपने अपने जीने का अधिकार है। तो वो एक एक तरीके से ऐसा कह सकते हैं कि ये एक अपने पास गाइडेंस है, गाइडलाइन है कि क्या करना है अगर कुछ अपने साथ गलत हो जाए। और इसके साथ साथ स्टेट पर एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, जिसको बोलते हैं directive principle of state policy. उसमें स्टेट को यह कहा गया कि आप प्रमोट करो बच्चों के लिए शिक्षाएँ फ्री की, जैसे राइट टू एजुकेशन है, और सेकुलरिज्म को प्रमोट करना है, फंडामेंटल राइट के साथ साथ लोगों की जो दैनिक आवश्यकता है उसको पूरा करना है, गरीबी को हटाना है। ये सब एक मोरल क्या बोल सकते हैं ऑब्लिगेशन रहता है स्टेट पे कि वो काम करे, और वो काम तभी करेगी जब संविधान होगा। तो अपना संविधान उसके साथ साथ एक लिविंग डॉक्यूमेंट ऐसा है कि हमारा संविधान आज तक सौ से ज्यादा बार अमेंडमेंट हो सका है, मतलब बदल, उसके कुछ बदल जा चुका है। तो वो क्योंकि लोगों की मांगे बदलती रहती है समय के साथ, तो उस मांगों को इंक्लूड करने के लिए अपना संविधान बदलता रहता है। तो अपना संविधान फ्लेक्सिबल भी है और रिजिड भी है। तो ये एक बहुत ही खूबी बात है, अपने संविधान का हमेशा रेस्पेक्ट करेंगे तो ही हम आगे बढ़ पाएँगे।
अपना संविधान ही अपनी पहचान है, अपना जो समाज, संस्कृति, जो भारतीयता है, वो संविधान में ही है। तो आज का यही विषय था। अपने संविधान का हमेशा रिस्पेक्ट करें, उनको पढ़ें, उसको समझें और उसके आधार पर ही हम आगे बढ़ सकते हैं, अपने देश को आगे बढ़ा सकते हैं। इन मॉडर्न टेक्नोलॉजी में, नॉलेज के युग में अपने को संविधान के बारे में कुछ न कुछ पता होना ही चाहिए। तो ये मेरा छोटा सा प्रयास था। बने रहिए, मैं हूं आपका Dr Anna Ram. मेरे Facebook page Dr Anna Ram Saran और मेरे YouTube channel Dr Anna Ram vets को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।